क्या आप जानते हैं कि आखिर क्या वज़े हैं लोग बदल नहीं पाते हैं क्या वज़े हैं कि लोग अपनी जिन्दगी जीते रहते हैं जिससे वे सबसे ज्यादा नफरत करते हैं और उत जिन्दगी को नहीं जी पाते हैं जिससे वे सबसे ज्यादा प्यार करते हैं इस वज़े को समझानी के लिए सबसे पहले आपको ये बात समझनी होगी जो भी मेरी इस आवाज को सुन रहा है उन्तों सबको हर दिन बिल्कुल बराबर समय मिला है लेकिन कम बहुत कम लोग है उस समय का जो सही इस्तिमाल कर रहे है और जादा तो लोग उस समय को बरबात कर रहे हैं लेकिन साथ ही साथ ऐसे लोगों कि इस बात भी कोई की भी सिकायत रहती है कि वो जिन्दगी में आगे बढ़ नहीं पा रहे हैं वहीं के वहीं रहे दे हैं और इस सिकायत को लोग एसे करते हैं, जैसे कोई उन सबके निड्ने, कोई ओद ले रहा है, वह तो बस अपना पियावा वगत रहे है जबकि हकीकत तो यह है, सबको के पास पराबर मोगा है, सबके पास पराबर समय होता है, लेकिन ये बास सबको समझ में नहीं आती, अगर आ बस एक चीज पूर्ट होनी चाहिए वो है इच्छा सकती ना इनसान जा चाहें वो कुछ भी कर सकता है जिन बच्चों के पास ज़्यादा सुक्सिविदा नहीं होती घर में गरेबी होती है लेकिन मन में पढ़ाई की इच्छा होती है ऐसे बच्चों टोप कर जाते हैं और जिन बच्चों के मन में पढ़ाई की इच्छा नहीं होती लेकिन गरेबी में संपन और सल्प हर तरीकी सुक्सिविदा होती है उसके बावज़ुत भी वो परिक्षा में पास तक भी नहीं हो पाते है अगर इस इस दुनिया में ऐसे अजारों उधारन बढ़े पड़े उन लोगों के जिनोंने बिना संसादन बिना पैसा बिना सुविदा बिना किसी के साथ के सुरुआत के और अपनी जिन्दगी में एक बोट बड़ा मुकाम आसिल किया लोग आज उनकी जिन्दगी जीना चाते है उन्होंने कभी सिकायद नहीं की उन्होंने कभी रोना नहीं रोया उन्होंने अपने समय का सही इस्तिमाल करना सीखा उन्होंने संसादनों का सही इस्तिमाल करना सीखा पैसों का सही इस्तिमाल करना सीखा अब आप खुद ही सोचिये, जब भजारों लोग ऐसा कर सकते हैं, तो आप फिर क्यूं नहीं कर सकते हैं, आपके अंदर ऐसी कौन सी कमी हैं, जो आपको आगे बढ़ने नहीं दे रही, जो आपको आगे बढ़ने से रोक रही है, देखो किसी की भी बाहन नहीं हो सकते हैं, य फिर क्या वज़े इसके पीछे कि वे आगे बढ़ नहीं पा रहे है।